नुश्कार आज हम फिर से आपके लिए हिमाचल जी के के कुछ important question लाएं हैं ये question आपको आने वाले TED के exam में काफी help करेंगे साथ ही साथ आपके clerk, पटवारी और forest guard के लिए फी question काफी important है तो चलिए देखते हैं आज का पहला प्रशन अप्शन ए है लगवग 10 प्रशन, बी 30 प्रशन से अधिक, सी लगवग 10 प्रशन, डी 20 प्रशन तो हिमाचल प्रदेश के कुल भूग भाग का 10 प्रशन भाग जो है वो खेती के लिए योग्य है अप्शन ए इसका right answer हो जाएगा लगवग 10 प्रशन next question देखिए रास्टिय क्रिसी बीमा योजना का सुत्रपात हिमाचल प्रदेश में कब हुआ अप्शन ए है 1997 से 1998 के बीच या फिर 1998 से 99 के बीच या फिर 1999 से 2000 के बीच या फिर 2000 से 2001 के बीच तो इसका right answer क्या हो जाएगा 1999 से 2000 के बीच option C इसका right answer हो जाएगा next question देखिए ट्रिमिनेलिया शबूला किस पौधे का नाम है option A है चाय B हरड C ब्रामी D बेड़ा तो ट्रिमिनेलिया शबूला किस पौधे का नाम है ये हरड का नाम है next question देखिए चुकंदर वकेसर किस जिले में पैदा होता है option B इसका right answer हो जाएगा option A है आलू B टमाटर C सेव D मतर तो कुफरी जिवन वकुफरी जोती किस की किस में है ये आलू की किस में है option A इसका right answer हो जाएगा next question देखिए हिमाचल प्रदेश में किस फसल का उतपादन सबसे अधिक होता है option A है चावल B गेहूं C मक्की D बाजरा तो हिमाचल प्रदेश में इनमें से किस फसल का उतपादन सबसे अधिक होता है option B इसका right answer हो जाएगा मक्की का उतपादन सबसे अधिक होता है next question देखिए टोकनी का ज़्यादतर उतपादन कहां होता है तो hopes का ज़ादर तर उत्पादन कहा होता है hopes का ज़ादर उत्पादन होता है लहौल स्पीती में option 20 का right answer हो जाएगा लहौल स्पीती निमलिक्त मैं से कौन साजीला खुम मसरूम की खेती के लिए प्रशित है option A है ये question J.B.D. 2010 में भी पुछा गया था तो खुम नगरी किसको कहा जाता है इस तरह से भी question पुछा जाता है कि खुम नगरी किसको कहा जाता है तो मसरूम की खेती के लिए जो प्रशित है वो कौन सा जिला है ये है अपना शोलन जिला option A इसका right answer हो जाएगा हिमाचल प्रदेश में चावल उत्पादन में कौन सा जिला सिर्ष पर है option A है मंडी B कांगडा C शिर्मो डी उन्ना तो चावल उत्पादन में सिर्ष पर कौन सा जिला है चावल उत्पादन में सिर्ष पर जिला है कांगडा जिला कांगडा आप्शन भी इसका राइटन सर्फ हो जाएगा हिमाचल प्रदेश में अद्रक का सरवादिक उत्पादन किस जिले में होता है तो अद्रक का सरवादिक उत्पादन किस जिले में होता है सोलन में होता है सिर्मौर में या कांगडा में या फिर बिलासपूर में तो सरवादिक उत्पादन होता है अध्रक का आप्शन भी सिर्मोर जिले में सोना लिका किस फसल की किस्म है गेहूं की है मक्की की है जो की है या चावल की है तो सोना लिका किस फसल की किस्म है ये गेहूं की फसल है आप्शन ए गेहूं आप्शन ए है आलो बुक्हारा बी टमाटर सी निंबु डी खुमानी तो सोलन गोला किसकी किसम है? सोलन गोला है किसकी किसम यह है टमाटर की किसम हिमाचल प्रदेश के किन जिलों में परमपरागत रूप से चाय उगाई जाती है तो हिमाचल प्रदेश के कांगड़ाब अमंडी में परंप्रागत रूप से चाय उगाई जाती है नेक्स्ट कॉश्चन देखिए लाजो नामक पुस्तक किस ने लिखी थी? उप्शन ए है सांता कुमार, बी अक्षर सी, सी, एमार ठाकु, डी, एमेस रंधावा तो लाजो पुस्तक किस ने लिखी थी? राजो पुस्तक लिखी थी सांता कुमार ने उप्शन एस का राइट अंसर है नेक्स्ट कॉश्चन देखिए शिमला अतीद और बर्तमान के लेखक कौन है? जॉन सी, नॉर्थ प्रुक, एडवर्ड जेवक और वल्सी प्रिंसप तो शिमला अतीद और बर्तमान के लेखक कौन है? एडवर्ड जेवक इसका राइट अंसर हो जाएगा उप्शन डी एडवर्ड जेवक इसका राइट अंसर है नेक्स्ट कॉस्चन देखिए नीमन पुस्तकों मैं से किस में कालिदास ने किंद्रों का बर्णन किया है? तो कालिदास ने किंद्रों का बर्णन किया है? उप्शन ए है कुमार संभब, बीमेक दूत, सी अभिज्यान संकुन्तलम, डी रगुबंशम तो इसका राइटन्स रो जाएगा कुमार संभब मैं कालिदास ने किंद्रों का बंडन किया है Option A कुमार संभब History of Monday पुस्तक के लेखक कौन है तो History of Monday पुस्तक के लेखक कौन है ये पुस्तक लिखी है किसने मनमोहन सीने Option D इसका राइटन्स रो जाएगा मनमों सी ने हिस्ट्री ओफ मंडी स्टेट पूस्तक लिखी है जुबल के किस दरवारी कवी ने ललिद काब्यम लिखा गनेशी ने कनहिया लाल सर्मा ने बंसी राम ने या फिर कांशी राम ने जुबल के कनहिया लाल सर्मा ने लिद काब्यम लिखा कनईया अलाजर्मा ने लिदकाबियम लिखा पोलियांडरी इन हिमालिया के लेखक कौन है आप्शन ए है मिया गोबर्दंसी B.M.S. अहलुवालिया C. शांता कुमार D. Y.S. परमार तो इसका राइट अंसर हो जाएगा Y.S. परमार पोलियांडरी इन हिमालिया के लेखक है Dr. Y.S. परमार सन 1983 में प्रतम पहाड़ी कविता पुर्षकार की से मिला आप्शन ए है Dr. बिर्याम सी B. श्रीकेशब सी C. टीएस नेगी तो 1983 में पहाड़ी कविता पुर्षकार मिला Dr. बिर्याम सी Option A. इसका राइट अंसर है Dr. बिर्याम सी डल लेख हिमाचल परदेश के किस जिले में है कांगडा में, उन्ना में, शिमला में या फिर इनमें से कोई नहीं तो डल लेख कहा है कांगडा जिले में Option A. कांगडा जिला Next question देखिए इसका राइट अंसर हो जाएगा इसकी लंबाई कितनी है 88 किलोमेटर इसकी लंबाई है और इसी जिल पर 226 मेटर उंचा भागडावान बना हुआ है ये चीजें भी आप याद रखिएगा Next question देखिए दसहर जिल कहां स्थित है Option A है मनाली के पास कुलू में रिवालसर टाउन या फिर दनकर सिर्मौर या इनमे से कोई नहीं तो दसहर जिल कहां पर है दसहर जिल ये है अपने कुलू जिले में और कितनी उंचाई पर स्थित है दसहर जिल 42 सो मेटर की उंचाई पर स्थित है स्मूदर तल से और यह जीर मनाली से 25 किलो मेटर दूरी पर स्थित है और कहा जाता है कि यहां पर सनान करने से अकुवर की बेटी का अधरंग भी ठीक हुआ था सुरज ताल जीहिल हिमाचल प्रदेश के किस जीले में स्थित है option A है कुलू B चमबा C लहौल स्पीती D सीर मौर सुरज ताल जील किस जीले में स्थित है सुरज ताल जील स्थित है लहौल स्पीती में option C आप्शन इसका right answer हो जाएगा और ये कितनी मेटर उंचाई पर स्थित है बाकी लहौल स्पीती में और जीलों की बात करे तो चंदर ताल जील है दिपक्ताल है, युनामसा जील है, निलकंट जील है, धनकर जील है और सिसु जील भी है तो इन सब को भी आप याद रखिएगा, इस सारी लोहलस्पिती जीले में है सरवालसर और भ्रिगू जीले किस जीले में स्थीत है? ए लोहलस्पिती, बी कुल्लू, सी शीरमॉल, डी मंडी तो सरवालसर और भ्रिगू जीले कहां पर स्थीत है? ये जीले हैं, कहां पर? ये हैं कुल्लू जीले में स्थीत ऑप्शन भी इसका राइट अंसर हो जाएगा कुल्लू जीले की अन्य जीलों की बात करें तो मंतलाई जील, द्योरी जील, हंसा जील ये कुल्लू जीले में स्थीत है डैनासर जील ये भी कुल्लू जीले में है सरिताल जील ये भी कुल्लू जीले में है करेरी जील किस जीले में स्थीत है? तो करेरी जील किस जीले में स्थीत है? option c कांगडा जिला में यह जिल स्थीत है गोविन सागर जिल के निकटतम कौन सा जिला मुख्याले है तो जैसा कि मैंने आपको पहले बताया कि गोविन सागर जिल किस जिले में है यह बिलासपूर जिले में स्थीत है तो option c इसका right answer हो जाएगा और इसी जिल पर जो है भागडा बांद बना हुआ है जो की 1963 में बनकर त्यार हुआ था तो भागडा बांद कब बनकर त्यार हुआ था 1963 में बनकर भागडा बांद त्यार हुआ था और यह कृतिम जिले आर्टिफिशिल लेक है सूरज ताल वज चंदर ताल क्या है तो सूरज ताल वज चंदर ताल क्या है option यह है नदियां है प्राकृतिक जीले हैं खिलाडी हैं या फिर कृतिम जीले है तो इसके बारे में हमने पहले भी discuss कर लिया है सूरज ताल और चंदर ताल क्या है ये प्राकृतिक जीले है option B इसका right answer हो जाएगा प्राकृतिक जीले है और ये कहाँ पढ़ती है ये लौल्सपीती जीले में ये जीले है चंदरनाहान जील किस जीले में स्थित है option A है शिमला, B कांगडा, C मंडी, D चमबा चंदरनाहान जील कहाँ पर स्थित है 4217 मिर्टर की उंचाएप पर स्थित है और ये कहाँ पर है, रोडों में है और इसे पब्र नदी का उदगम स्थल है ये पब्र नदी का उदगम भी इससे ही होता है और ये जील साथ स्रोबरों का स्मूग है इसके बारे में ये भी जान ली जिए साथ सुरोबरों का यह जील समूव है शिमला की अन्य जीलों की बात करें तो शिमला में और कौन सी जील है कराली जील ये भी शिमला में है ब्रादोनासर जील ये शिमला में है गड़कूपर जील ये भी शिमला में है कल फिर हम आपके लिए हिमाचल जी के क्वेश्चन लाएंगे साथ हिंदी समने हिंदी हिंदी बैगरंड के भी कुछ इंपोर्टेंट क्वेश्चन आपके लाएंगे तन्यवाद